आलो गाइस welcome to my youtube channel दोस्थ महिने में आती है electricity का bill electricity का bill कैसे generate होता है युनीटस के ओपर आप अगर महिने में इतना unit यूज करते हो तो इतना electricity bill आएगा अगर महिने में 5 unit यूज करते हो तो electricity bill टोड़ा कम आएगा आप अगर महिने में ब shap 20 units करते हो तो कितना कौश पढ़ेगा सभी चीज जो है ना मैं आगे आपको बताऊंगा यह वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजे अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब पीजे और यह वीडियो आपको पसंद आया तो आपके सारे अलेक्ट्रिकल फ्रेंड्स का शेर किजे तो गाइस बिना रुक आज के टॉपिक के और बढ़ते हैं तो गाइस इदर आप देख सकते हूं टेबल है ओके डेमेस्टिक कंजुमर्स के लिए यह जो है ना टेबल है यह सिटीस एरियास के लिए जो है ना एक औस कंसिडर किया जाता है विलेज एरियास में जो ना एक औस कंसिडर किया जाता है तो गाइस इदर देखिए मंतली कंजम्शन अप टू 30 युनिट्स आप अगर 30 युनिट्स से कम जो ना मंतली कंजम्शन करते हो तो ओल्ड रेट्स पर युनिट ता 3 रुपिस अब न्यू रेट्स पर युनिट है 3 रुपिस 25 पैसा ओ आपका टोटल एलेक्ट्रिसिटी का बिल जाना आएगा एक पर मंत का अब अगर मैने में बिट्विन 31 एंड 100 युनिट्स युनिट्स करते हो तो जो टेक्निक्शन क्या करेगा 4 रुपिस 70 पैसा के साथ मल्टिप्लाइ करेगा जितना युनिट आया सपोस आपका युनिट आया 45 45 इंटू 4.70 फोर रुपिस 70 पैसा जो एना मल्टिप्लाइ करेगा तब जाकर आपका आएगा टोटल एलेक्ट्रिसिटी का बिल अब अगर मैने में यूस करते हो 1012 200 युनिट्स बिट्विन में सपोस एग्जांपल 150 युनिट यूस करते हो तो टेक्निशन क्या करेगा 150 इंटू 6 रुपिस 25 पैसा के साथ जो एना मल्टिप्लाइ करेगा तब जाकर आपके आएगी टोटल कोश्ट अब अगर अबो 200 यूनिट यूस करते हो मैने में तो टेक्निशन क्या करेगा जो यूनिट आता है एग्जांपल 250 यूनिट यूस करते हो तो 250 इंटू 7 रुपिस 35 पैसा के साथ जो एना मल्टिप्लाइ करेगा तब जाकर आपके आएगी टोटल एलेक्टिशिट का बिल यह रहा विलेज सॉरी सिटी से एरियास का कोश्ट अब हम देखिंगे विलेज एरियास में जो एना एक कोश्ट कंसिडर क्या जाता है सिर्फ पैसे के ओप तो 30 उनिट्स बिलो 30 उनिट्स रहा तो 3 रुपिस 15 पैसा के साथ जो एना मल्टिप्लाइ किया जाता है और बिट्विन 31 एंड 100 उनिट्स रहा तो 4 रुपिस 45 पैसा के साथ जो एना मल्टिप्लाइ किया जाता है अगर अबो 200 उनिट्स रहा तो 6 रुपिस 80 पैसा के साथ ज जो आना जनेरेट होता है तो आप अगर 1 unit use करते हो आप CD में रहते हो तो 3 रूपीस 25 पैसा जो आना आपको पड़ेगा आप अगर 100 unit use करते हो तो इधर आप देखिए 4 रूपीस 70 पैसा जो आना आपको cost पड़ेगा आप अगर अगर about 200 reduce करते हो तो 7 रूपीस 30 पैसा आपको cost पड़ेगा तो guys यह रहा cost per unit कोई भी doubt रहा है तो नीचे comment कीजे और यह वीडियो आपको पसंद आ तो आपके सारे electrical friends और technicians या electricians जो भी हो उनको share कीजे तो guys thank you for watching this video have a great day